हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल Guldasta में आपका स्वागत है। आज मैं हमारे मिथिला का खास जाड़े के मौसम में बनाया जाने वाला chana dal स्टफ bagiya बनाने जा रही हूँ। तो आइए देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें क्या-क्या सामग्री लेना है। Bagiya बनाने के लिए हमें चाहिए आधा किलो chawal ka atta, 250 ग्राम चने का दाल जिसे धोकर तीन से चार घंटे अच्छे से भिगो लेना है, एक छोटा टुकड़ा अदरक का लगभग एक इंच का छिली हुई, दो हरी मिर्च, 20 से 25 कली लहसुन छिली हुई, आधा नींबू, हरा धनिया, एक छोटा चम्मच साबुत जीरा और नमक। यहाँ हमें अब बगिए के लिए फिलिंग तैयार कर लेनी है। तो उसके लिए हम भींगे हुए चने के दाल के साथ बाकी मसालों को पीस करके एक हम पेस्ट बना लेंगे। तो इसके लिए मैं अब यहाँ इसमें डालूँगी हमारा अदरक जो हम छील करके रखे हुए थे, और दो हरी मिर्च मैं यहाँ लूँगी। मिर्च ये तीखी है इसलिए मैं सिर्फ दो ली हूँ। लहसुन ली हूँ बीस पच्चीस कली हमारी। और लहसुन अगर आप नहीं खाते हो तो आप लहसुन को स्किप कर सकते हैं। ये एक टीस्पून साबुत जीरा, और इसमें अब मैं नमक मिलाऊंगी। नमक हमारा जितना क्वांटिटी है दाल का उसके हिसाब से मैं दो टीस्पून नमक ली हूँ। और इन सभी को थोड़ा सा पानी डालते हुए एक गाढ़ा गाढ़ा सा हमें पेस्ट बना लेना है। ये देखिए हमारा दाल अब पिस चुका है। दाल को हमें इसी तरह से गाढ़ा ही पीसना है। अब हमें इस पेस्ट को भून लेना है। अब गैस हमें ऑन कर लेना है और हमारा कढ़ाई हमें गर्म कर लेना है। कढ़ाई गर्म हो जाने के बाद यहाँ पर हम एक चम्मच घी गर्म कर लेंगे। यहाँ हमें घी का ही यूज़ करना है, यहाँ हम कोई भी रिफाइंड ऑयल या कोई दूसरा ऑयल यहाँ हम नहीं यूज़ करेंगे। घी जब हमारा गर्म हो जाता है तो हम इसमें दाल के पेस्ट को अच्छे से चलाते हुए लगभग दस मिनट तक हमें भूनना पड़ेगा। और इसको तब तक भूनेंगे जब तक कि इसका पानी सारा नहीं सूख जाए। हमें इसको पेस्ट को सुखा करके बिल्कुल ही इसको ड्राई कर लेना है। हमें हमारे बगिए का फीलिंग बिल्कुल ही सूखा हुआ होना चाहिए। अगर ये हमारा फीलिंग दाल का बिल्कुल सूखा नहीं होगा तो बगिए में एक तो ठीक से हम फिल नहीं कर पाएंगे, और दूसरा जब हम इसे बगिए को पानी में बॉईल करेंगे तो हमारा bagiya फट सकता है। ये देखिए हमारा दाल अब लगभग हो चुका है, बिल्कुल ही ये सूख चुका है।
तो अब हम यहाँ गैस ऑफ़ कर लेंगे और इसे अब हम दाल को ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। और यहाँ अब हमें तैयारी करनी है अपने बगिया के लिए आटा। उसके लिए अब हम गैस ऑन करके और यहाँ पे गरम पानी कर लेंगे। पानी मैं एक लीटर ली हूँ क्योंकि हमारा आटा आधा किलो है तो हमें एक लीटर पानी लेना है। एक लीटर पानी को अच्छे से हमें खौला लेना है। इसमें अब मैं एक चम्मच यहाँ पर घी डालूँगी और इसमें एक छोटा चम्मच हमें नम, नमक डाल देना है। हमारा बगिया नमकीन है तो इसलिए यहाँ पे आटे में थोड़ा सा नमक डालना है। पानी देखिए हमारा खौल चुका है तो अब थोड़ी थोड़ी आटा डालते हुए इसे हमें अच्छे से चला लेना है। पर गैस यहाँ हमें बंद नहीं करना है, बल्कि उसे मीडियम या सिम कर लेना है और अच्छे से बाकी का आटा डाल करके हमें उसे अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेना है पानी में, जिससे कि आटा हमारा पूरी तरह से पक जाना चाहिए। आटा बिल्कुल पक करके हमारा सॉफ्ट होना चाहिए, तभी बगिया हमारा बिल्कुल सॉफ्ट हो पाएगा। तो इसके लिए आप जब भी आटा ले बाज़ार से तो ये ध्यान रखें कि बहुत ही अच्छी क्वालिटी का चावल का आटा होना चाहिए। अगर आटा थोड़ा सा भी ठीक नहीं होगा तो बगिया नहीं बन पाएगा। तो ये आप ध्यान रखें आटा खरीदते समय। तो इसी तरह से हम दो तीन मिनट हमारा हो चुका है, अब हमारा ये मिक्स हो चुका है अच्छे से। तो यहाँ पर अब मैं इसे यहाँ हमें गैस ऑफ़ कर लेना है और इसको लगभग 10 मिनट के लिए इसी तरह से ढक करके छोड़ देना है। यहाँ हमारा दाल जो हम भून कर रखे थे वो ठंडा हो चुका है। तो अब हम यहाँ पर उसमें कटे हुए धनिए का पत्ता और नींबू का रस यहाँ पर मिक्स कर लेंगे। नींबू मैं यहाँ आधा ली थी। अगर आपको थोड़ा और खट्टा चाहिए तो इसमें आप एक नींबू का रस भी मिक्स कर सकते हैं। तो धनिए का पत्ता और नींबू का रस हमें यहाँ अच्छे से मिक्स कर लेना है और हमें यहाँ ध्यान रखना है कि जब हमारा दाल भुना हुआ बिल्कुल ठंडा हो जाए तभी ये दोनों चीज़ हम मिक्स करेंगे। गर्म में हमें ये यहाँ मिक्स नहीं करना है। ये देखिए हमारा आटा ठंडा हो चुका है। तो अब इसे हाथों में हल्का सा पानी लगाते हुए अच्छे से मल करके इसका एक सॉफ्ट डो हमें तैयार कर लेना है आटे का। ये इसी तरह से चिकना बिल्कुल सॉफ्ट आटा आपका भी हो जाना चाहिए, तभी परफेक्ट है ये बगिया के लिए। तो इसी तरह से आप अच्छे से आटा तैयार कर लें और इसके बाद अब हमें यहाँ पर हमारे बगिया के लिए पानी गर्म होने के लिए रख देना है। यहाँ पर मैं गैस ऑन कर ली हूँ और पानी रख ली हूँ। पानी लगभग तीन लीटर है हमारा। तो एक बड़े बर्तन ही लेना है बॉईल करने के लिए बगिया को और इसमें एक चम्मच घी हमें डाल करके ढक करके इसे हमें खौलने के लिए छोड़ दूँगी। अब हमें जब तक हमारा पानी खौल रहा है तो हमें बगिया बना लेना है। तो इसके लिए हम हाथों में हल्का सा तेल लगा लेंगे। यहाँ पर हमें हाथों में तेल ही लगाना है, हमें पानी नहीं लगाना है। और उसके बाद आप जो भी साइज़ बगिए का रखना चाहिए उस हिसाब से लोई बनाना है। और लोई को एक अच्छे से प्रेस करते हुए छोटा सा कटोरी जैसा बना लेना है, जिस तरह से मैं एक छोटा सा कटोरी जैसा बना ली हूँ। और इसमें अब हम इस फीलिंग को अच्छे से हल्का से प्रेस करते हुए, दबाते हुए इसे हमें भर लेना है, ताकि जब हम पानी में बगिया को डालें तो हमारा बगिया ये खुले नहीं, इसका जो दोनों साइड है वो, और इसका जो फीलिंग है वो बाहर नहीं निकले। तो इसी तरह से दबा करके अच्छे से इसका दोनों साइड हमें इसको पैक कर देना है अच्छे से। और फिर हल्के हाथों से हम इसको बिल्कुल राउंड जैसा गोल कर देंगे और दोनों साइड से इसे हल्का सा नुकीला बना करके इसको एक अच्छा सा शेप दे देंगे। ये बगिए का एक थोड़ा स्पेशल सा एक शेप हम बनाते हैं, तो वो यहाँ मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरह से इसे हल्के हाथों से दबा करके और तीन उंगली से ऐसे प्रेस कर देते हैं, जिससे इसके ऊपर एक डिज़ाइन सा बन जाता है। वो काफ़ी अच्छा लगता है बनने के बाद। तो आपको भी इसी तरह से अच्छे से इसे हाथों में तेल लगाते हुए और छोटा सा लोई ले, जो भी लोई का आप साइज़ लेना चाहें, बगिया जिस भी साइज़ का बनाना चाहें, और हल्के से इसी तरह से कटोरा बना लेना है। और इसके बाद दोनों साइड को अच्छे से दबाते हुए इसे पैक करना है। जितना भी आप फीलिंग बहुत ज़्यादा इसमें नहीं भरे, एक जिस तरह से मैं देख रहे हैं आपकी कटोरे के साइज़ से इतना फीलिंग लेकर के अच्छे से भर देती हूँ। और उसके बाद दोनों साइड को उसको अच्छे से हमें पैक कर लेना है। अगर बहुत ज़्यादा इसमें फीलिंग भर देंगे तो जब आप इसे पैक करेंगे तो यह हो सकता है क्रैक हो जाए, तो इसीलिए इसे फीलिंग बहुत ज़्यादा नहीं भरना है। और इसी तरह से अच्छे दो, दोनों तरफ से साइड से इसे आप अच्छी तरह से बंद कर दें और राउंड बना लें इस तरह से हल्के हाथों से दबाते हुए। और वो जो भी शेप आप देना चाहिए, लेकिन बगिए का ये एक स्पेशल ये शेप होता है तो हम इसे इसी तरह से बनाते हैं। आप देखिए हल्का सा, ज़्यादा ज़ोर से प्रेस नहीं करना, हल्का सा प्रेस करके इसे तीन उंगली से दबा दें तो अच्छा सा इससे बन जाता है। तो इसी तरह से आप बनाते हुए सारे बगिए को बना लें। ये देखिए हमारा पानी अब अच्छे से खौलने लगा है, तो आंच मैं यहाँ थोड़ा कम कर ली हूँ। और जैसे ही एक या दो बगिया इसमें डालूंगी तो आंच हमें इसे तेज़ कर लेना होगा, क्योंकि हमारा पानी ठंडा नहीं होना चाहिए। और तेज़ आंचों पर ही इसे लगभग हम दस मिनट तक खौलाएँगे। ढक्कन लगाकर हमें खौलाना है तो पानी गिरे नहीं नीचे, इसके लिए बीच में हम बीच में इसको बीच बीच में देखते रहेंगे। तो यहाँ पर हम अभी इसको ढक कर के छोड़ दूँगी करीब करीब दस मिनट के लिए और बीच में फिर एक आध बार हमें देखते रहना है इसका ढक्कन हटा करके। तो अभी यहाँ लगभग दस मिनट हो चुका था, मैं अभी इसको उठाई हूँ ढक्कन, लेकिन आप देख सकते हैं कि ये पका नहीं है अच्छी तरह से। तो आप जैसे ही ये पक जाएगा हमारा तो वो सारा बगिया ऐसे ऊपर पानी में तैरने लगेगा। तो अभी ये पूरी तरह से नहीं तैर रहा है, इसका मतलब कि हमारा बगिया नहीं हुआ है। तो ये आप इसे लगभग इसे अब दस मिनट तक इसे हमें और भी पकाना है। तो आँच हमें तेज़ ही रखना है और बीच में हमें एक दो बार उसे ढक्कन हटा करके देखते रहना है कि हमारा उबल कर नीचे गिरे भी नहीं पानी और बगिया हमारा पका या नहीं। अब ये हमारा सारा बगिया पानी के ऊपर तैरने लगा है तो इसका मतलब है कि ये पूरी तरह से पक चुका है। तो अब हमें यहाँ पर देखना है कि अगर आपका भी बगिया जब पूरी तरह से पानी में ऊपर तैरने लगे तभी समझें कि ये पूरी तरह से पक चुका है। अगर ये पका नहीं रहेगा तो ये नीचे बैठा रहेगा और जैसे ही ये पूरी तरह से पक जाएगा ये इसी तरह से पानी में ऊपर तैरने लगता है। तो यहाँ पर अब मैं गैस ऑफ कर लूँगी और एक एक करके सारे बगिए को हमें पानी से निकाल लेना है। तो मुझे उम्मीद है फ्रेंड्स कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, चैनल को subscribe कर लीजिए और बेल को प्रेस कर लीजिए ताकि नई वीडियो का जानकारी आपको तुरंत मिलती रहे। तो इसी तरह से एक अब मैं सारे बगिए हमें निकाल करके और इसको कम से कम 10 मिनट के लिए इसी तरह ठंडा होने के लिए इसे छोड़ देना है, जिससे कि हल्का सा इसके ऊपर का जो परत है वो थोड़ा सा अभी चिपचिपा होगा तो वो हल्का सा रूखा हो जाए। तो इसे देखिए अभी 10 मिनट हो चुका है, लेकिन अभी पूरी तरह से ठंडा नहीं हुआ है। फिर आइए मैं दिखलाती हूँ आपको एक बगिए को काट करके कि हमने जो stuffing जो मैं भरी थी वो बिल्कुल हमारा परफेक्ट है या नहीं। तो वो देखिए जितना भी मैं stuffing भरी थी वो इसके लिए काफ़ी था, इतना ही आपको भरना है, इससे ज़्यादा इसमें फिलिंग नहीं भरनी है, नहीं तो ये फट जाएगा पानी में जैसे ही आप इसे बॉईल होने के लिए डालेंगे। आप इसे ज़रूर बनाएं, खाएं और हमें भी कमेंट करके बताएं कि आपको ये टेस्ट कैसा लगा। वैसे भी जब हम घर में कोई नया टेस्ट ट्राई करते हैं तो सभी को वो बहुत अच्छा लगता है और ये काफ़ी हेल्दी है क्योंकि इसमें हमने बहुत ज़्यादा तेल या घी का उपयोग नहीं किया है। तो इसे आप lunch, dinner या स्नैक्स के तौर पर ले सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए स्वाद के साथ। तब तक के लिए बाय, थैंक यू.